अगर आप लोग किसी भी court case को, जैसे चाहे सिविल कोर्ट में हो, high court में हो या सुप्रीम कोर्ट में हो, किसी भी कोर्ट में कोई भी केस है तो उसका स्टेटस आप online check कर सकते हैं कि उसका क्या स्टेटस है, अगला डेट कब पड़ने वाला है, उस केस में कौन वकील है, आदि जानकारी जो है सब आप जान सकते हैं। तो कैसे आप online अपने मोबाइल से ही जान सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सो हाय एवरीवन, मेरा नाम विजय है और आप देख रहे हैं Vijay Solutions. वीडियो शुरू करने से पहले एक आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर रखें ताकि आपको इसी तरह के वीडियो मिलता रहे। चलिए बिना देरी के वीडियो को बता देते हैं कैसे जो आप court case का सारा स्टेटस निकाल सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल में आ जाना है। इस तरीके से गूगल क्रोम कहीं ना कहीं होगा, उसको आपको ओपन कर लेना है। चलिए मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपको हमारा वेबसाइट है Vijay solution dot com, इस वेबसाइट पर आ जाना है। जब आप इस वेबसाइट पर आएंगे तो आपको क्या करना है, यहीं पे इस पर क्लिक करना है। जो ये तीन लाइन देख रहे हैं इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको online प्रोसेस में जाना है, जिसके बाद जो है आपको यहाँ पे एक पोस्ट मिल जाएगा, सिंपल सा इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से यह पोस्ट खुल जाएगा। यहाँ पे इंग्लिश में है, अगर आप हिंदी में इसको पढ़ना चाहते हैं तो आप आसानी से पढ़ सकते हैं। उसके लिए यहाँ पे ई एन देख रहे हैं, यहाँ इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा हिंदी का। इस तरीके से आपको हिंदी वाला चुन लेना है या ऑटोमेटिक हिंदी में हो जाएगा तो आप हिंदी में इसको पढ़ पाएंगे। तो ये यहाँ पे सारा भाषा दिया है, जिस भी भाषा में पढ़ना चाहते हो पढ़ सकते हैं। फिलहाल हिंदी कर दिया हूँ तो यहाँ पे सारा जानकारी आप देख सकते हैं हिंदी में आपको मिल गया है। बात करते हैं कि कैसे आप चेक कर सकते हैं। उसके लिए जो वैसे तो हमें सारा जानकारी दे दिया है, लेकिन आपको ecourt का स्टेटस देखना है, इसलिए आपको क्या करना है, यहाँ पे एक वेबसाइट का लिंक मिलेगा। किसमें मिलेगा, ecourt status जो है, जो ये ऑप्शन दिया गया है, इसी के जस्ट नीचे एक वेबसाइट के यहाँ पे लिंक दिया हुआ है। इसके अलावा सबसे नीचे आएंगे तो नीचे भी हमने लिंक दे रखा है। यहाँ पे आप आएंगे, देखिए लिंक दिया हुआ है कि आधिकारिक वेबसाइट यह दिया हुआ है। आपको सिंपल सा इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके से यह वेबसाइट खुल जाएगा। जब वेबसाइट खुल जाएगा तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे दूसरा वाला जो ऑप्शन देख रहे हैं Case status, इस पर आपको क्लिक करना है। जब क्लिक करेंगे तो इस तरीके से एरर आएगा, इसको आपको क्रॉस कर देना है और नीचे आ जाना है। नीचे आकर के एक ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा कि स्टेट चुनने का। तो जिस राज्य का वो केस होगा उस राज्य को आपको चुन लेना है। चलिए मैं कोई भी एक राज्य जो है, जैसे मान लीजिए बिहार ही चुन लेता हूँ। ओके, उसके बाद जिला जो है आपको चुन लेना है कि किस जिला का है। जो भी जिला होगा वो आपको यहाँ पे चुन लेना है। काफ़ी जिला यहाँ पे आपको मिलता है, वो आपको चुन लेना है। उसके बाद जो है यहाँ पे आपको सीतामढ़ी जिला में जो कोर्ट हो, केस जो कोर्ट होगा उसका आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं न्यू बिल्डिंग सीतामढ़ी, एक सीतामढ़ी में कोर्ट है और एक पुपरी सब डिवीजन में है। तो जहाँ का भी आपको जानना होगा वो चुन लेना है। मान लीजिए मैं सीतामढ़ी का ही चुन लेता हूँ। अब यह चुनने के बाद आपको बताना होगा कि किस डिवीज़न में है। आप देख सकते हैं डीजे डिवीज़न सीतामढ़ी है, सीजीएम है, सिविल डिवीजन है या जेजे बोर्ड है, तो जिसमें भी होगा वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पे कोई भी जो है सिविल डिवीजन ही सिलेक्ट कर लेता हूँ, जो भी आपका होगा वो चुन लेना है। ये चार चीज़ चुनने के बाद नीचे आ जाना है। अब यहाँ पे आपको पिटिशनर और रिस्पॉन्डेंट दोनों का ऑप्शन मिलता है। मतलब यह है कि जिस, जिसने केस किया है उसके नाम से भी सर्च कर सकते हैं और जिस पे केस हुआ है उसके नाम से भी सर्च कर सकते हैं। तो किसी तरीके से जो है आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए मान लीजिए कि मैं अपना ही नाम लिख देता हूँ, ऐसे ही ऑफकोर्स मेरे पे कोई केस नहीं है, बट ऑफकोर्स विजय नाम से काफ़ी लोग पे केस हुआ ही होगा, वो मैं चुन लेता हूँ। उसके बाद कह रहा है कि किस साल में केस फाइल हुआ है वो आपको बताना है। अगर मान लो इसी साल में फाइल हुआ है तो 2024 लिख दो आप, ओके। और उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा पेंडिंग या डिस्पोज या बोथ। तो अगर कोई पेंडिंग में सर्च करना है तो यह चुन लो, डिस्पोज में चुनना है तो यह कर लो, अगर दोनों में चेक करना है तो आपको बोथ पे सिलेक्ट कराने दो। उसके बाद जो है यह कैप्चा कोड देख रहे हैं, यह वाला यहाँ पे आपको डाल देना है। और उसके बाद जो है गो देख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है यह कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ पे कह रहा है कि मैंने विजय नाम से सर्च किया है तो यहाँ पे टोटल पाँच केस है जो यहाँ पे दिखा रहा है। नीचे आएंगे तो पांचों केस का आपको इस तरीके से दिखा देगा, मतलब जो भी होगा सारा आ जाएगा। अब आपको यह मिला लेना है कि देखिए किसके किसके बीच हुआ है। तो यहाँ पे नाम दिया हुआ है अशोक कुमार राय, बस विजय कुमार राय के बीच में हुआ है और दूसरे के बीच। तो इस तरीके से आपको नाम से पता चल जाएगा। अगर आपका कोई केस चेक करे तो आपको आपको नाम पता होगा, तो यहाँ पे मिला लेना है कि कौन सा है। अब जो भी होगा उसको आपको देखना है तो सिंपल सा यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे व्यू का ऑप्शन दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे व्यू का ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। अब मान लीजिए कि हमें यही केस है और यही हमें चेक करना है, तो सिंपल सा व्यू पे क्लिक करूंगा। जब मैं व्यू पे क्लिक करूंगा तो इस तरीके से आ जाएगा, नीचे आ जाना है और यहाँ पे देखो आप केस का सारा डिटेल जो है दिखा दिया है कि किस तरीके का यह केस है। वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यह टाइटल सूट है, पार्टीशन सूट है, मतलब जमीन विवाद होगा उसका टाइटल सूट का यह उन्होंने केस किया है। जो फाइल नंबर है वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, किस डेट को यह फाइल हुआ है केस वो आपको डेट यहाँ पे लिखा हुआ मिल जाएगा। रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है वो यहाँ पे लिख जाएगा और किस तारीख को रजिस्ट्रेशन हुआ वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। सी आर एन नंबर जो है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट नंबर होता है, इससे सारा चीज़ आप आसानी से चेक कर पाएंगे। अब नीचे आ जाते हैं, नीचे आएंगे तो यहाँ पे जो है बताया जाए कि पहला हेयरिंग जो 6 फरवरी 2024 को हुआ था, उसके बाद जो है नेक्स्ट हेयरिंग जो है अब 29 फरवरी को होने वाला है। तो इस तरीके से आपको पता चलेगा कि पहला हेयरिंग कब हुआ था और अगला हेयरिंग कब होने वाला है, वो आपको डेट आ जाएगा। तो उस तारीख को फिर से तारीख लगेगा और उस दिन जो है ये सारी चीज़ें होगा। तो वो चीज़ें आप यहीं से चेक कर सकते हैं और आपको जो है आराम से पता चल जाता है। उसके बाद जो आप और देखेंगे तो और चीज़ भी दिया हुआ है यहाँ पे, तो वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जो पिटिशनर है वो यह है, ठीक है। एडवोकेट जो, अ, इनका है, मतलब जिसने केस फाइल किया है उसका मोहन कुमार सिंह कोई, अ, वकील है, वो यहाँ पे दिया गया है। और जिस पे केस हुआ है वो नीलम देवी पे केस हुआ है, तो वो चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है। तो वकील अगर कोई होगा तो आपको यहीं पे अपडेटेड मिलेगा, इनका भी अपडेटेड नहीं है, हो सके बाद में अपडेट हो जाए, ठीक है। इनका अपडेटेड है तो नाम देख सकते हो कि वकील का भी नाम यहाँ पे आ गया है। कौन कौन सा सेक्शन लगाया गया है तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे अंडर सेक्शन 26 के अंदर जो है ये केस फाइल किया गया है। इसके अलावा यह केस में कब कब हेयरिंग हुआ है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 6 तारीख को हुआ है, फिर 12 तारीख को हुआ है, फिर जो है 19 तारीख को हुआ है। तो ये सब सारी चीज़ दिया हुआ है। इस तरीके से जो है court case के बारे में जो भी जानकारी होगा, चाहे किस डेट को केस फाइल हुआ था, क्या उसका केस नंबर है, इसके अलावा कौन वकील है, कौन किस पे केस किया है वो आपको पता चलेगा, कब कब हेयरिंग हुआ है, मतलब कब कब जो है वहाँ पर गवाही लगा है, वो सब सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दिखेगा। तो जो भी प्रोसीडिंग होगा उसका सारा डिटेल भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो इस तरीके से हमने बता दिया। इसको चाहे तो आप प्रिंट ले सकते हैं, मोबाइल में चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जो भी आपका मर्जी है उसके अनुसार से ले सकते हैं। उम्मीद है आपको सारी चीज़ समझ में आ गया होगा। अगर कुछ भी कन्फ्यूजन है या कुछ और आप जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं जरूर जवाब दूंगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलें, ताकि जो है उनको भी इस तरीके के वीडियो मिले। बहुत बहुत धन्यवाद।